हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पोएम रीड करेंगे जिसका नाम है A Tiger in the Zoo और इसके जो पोएट हैं वो हैं लेस्ली नॉरिस। क्या नाम है उनका? Leslie Norris. This poem contrasts a tiger in the zoo with the tiger in its natural habitat. इस पोएम में टाइगर जो एक जू में रहता है और जो दूसरा टाइगर जो अपने नेचुरल हैबिटेट में रहता है उससे उसका कंपैरिजन किया गया है। The poem moves from the zoo to the jungle. ये जो पोएम है वो जू से जंगल जाती है और फिर एंड बैक अगेन, फिर दोबारा से back again to the zoo. Read the poem silently once. पहले तो इस पोएम को आप पढ़ेंगे and say which stanzas speak about the tiger in the zoo, कि कौन से स्टैंजास में वो कि जू वाले टाइगर की बात कर रहे हैं and which one speak about the tiger in the jungle, और जो जंगल में टाइगर रहता है, है किस स्टेंजा में वो उसकी बात कर रहे हैं। अब हम स्टार्ट करेंगे। He stalks in his vivid stripes the view the few steps of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. कहते हैं कि वो जो है आ, उसकी जो स्ट्राइप्स हैं बिल्कुल क्लियर नज़र आ रही हैं। स्टार्क्स, स्टार्क्स का मीनिंग है वॉक इन एंगर, वो गुस्से में चल रहा है। The few steps of his cage, क्योंकि जो केज होता है वो छोटा ही होता है, वो कुछ स्टेप्स लेता है। On pads of velvet quiet, उसके जो आ, के जो पंजे होते हैं आ, बिल्कुल मखमली होते हैं। On pads of quiet in his quiet rage, और वो गुस्से में अपने केज में इधर उधर घूम रहा है। He should be lurking in shadow. अब ये ये किसके बात हो रही है? वो जो he stalks in his vivid stripes, वो किसकी बात हो रही थी? जो केज में है, यानी कि जू वाले टाइगर की। अब ये नेक्स्ट है, he should be lurking in shadow. वो हाइडिंग, लर्किंग का मीनिंग होता है हाइड इन शेडो, वो शेडो में छुपना चाहता है। स्लाइडिंग थ्रू लॉन्ग ग्रास, वो लॉन्ग ग्रास लंबी लंबी घास में पीछे छुप के खड़ा होना चाहता है। नियर द वाटर होल, वो वहाँ पे खड़ा हुआ है, कहाँ पे खड़ा हुआ है? वाटर के पास। वेयर प्लम्प डियर पास, वो ऐसी जगह पर खड़ा है जहाँ पे पानी बहता रहता है, क्योंकि वहाँ पे हिरन वगैरह आते हैं। तो ये जो दूसरा दूसरा जो टाइगर है वहाँ पे खड़ा है। तो यानी कि ये नेचुरल हैबिटेट यानी कि ये जंगल वाले टाइगर की बात हो रही है। Third is he should be snarling around houses. वो गुर्राना चाहता है। स्नार्लिंग मतलब मेकिंग इन अग्रेसिव रोरिंग करना, वो स्नार गुर्राना चाहता है, ग्रोलिंग करना अराउंड हाउसेस, जो जंगल में जो घर बने होते हैं उन पे। At the jungle's edge bearing his white fangs his claws terrorising the village. और अपने वाइट फैंग्स मीन्स होता है टीथ, और अपने जो वाइट टीथ हैं और his clause, clause होते हैं पंजे नाखून वाले, उनसे विलेजर्स को डराना चाहता है। तो ये कौन सा टाइगर है? ये भी जंगल वाला टाइगर, उसकी बात कर रहे हैं। But he is locked in a concrete cell. लेकिन ये जो टाइगर है ये कंक्रीट सेल, जैसे पत्थर सीमेंट की जो बनी होती है दीवार, ये उसमें कैद है। His strength behind bars, ये उसके अंदर प्रिजनर यानी कि कैदी बना हुआ है, उसकी जो शक्ति है वो सलाखों के पीछे है। Stalking the length of his cage ignoring visitors, और जब विजिटर्स उसको देखने आते हैं तो वो उनको इग्नोर करता है और वो अपने केज में गुस्से में इधर उधर घूमता रहता है। He hears the last voice at night, the patrolling cars. अब उसने आवाज़ सुनी कि जो पेट्रोलिंग, पेट्रोलिंग मीन्स होता है गश्त, पुलिस जब गश्त लगाती है तो उसने वो वॉइस सुनी patrolling cars and stares with his brilliant eyes, और अपनी चमकदार आँखों से उसने जो ऊपर आसमान में जो तारे चमक रहे हैं उनको अपनी ब्रिलियंट आइज से उनको देखा। ठीक है, ये कौन सा वाला टाइगर है? ये जो जंगल में है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने देखा कि जो जंगल में है वो तो अपने शिकार के लिए पानी के जहाँ पे नदी होती है या लेक वगैरह होती हैं या छोटी छोटी स्ट्रीम्स होती हैं वहाँ पे छुपा हुआ होता है लंबी घास में, ताकि कोई अगर उसका शिकार आए तो शिकार कर सके। वो लोगों को डराता है अपने दांतों से, अपने पंजों से। लेकिन जो दूसरा टाइगर है जो ज़ू में रहता है वो गुस्से में अपनी लेकिन गुस्से में रहता है और वो चुपचाप अपने पिंजरे में ही क्वाइट रेस गुस्से में ही घूमता रहता है।
वो बाहर नहीं जा पाता। यानी कि जो बाहर है वो तो स्वतंत्र है, बिल्कुल फ्री है। फ्री रहते हुए वो वॉइस भी सुनता है, पेट्रोलिंग कार्स और आसमान में देखता है, लेकिन वो वो कुछ नहीं, वो अपने पिंजरे में ही रहता है। तो ये इस तरीके से उनका कंपैरिजन किया गया है। अब ये आपकी पोएम कंप्लीट हो गई है, ठीक है। इसके जो स्टेंजाज हैं इनके वर्ड मीनिंग मैं आपको सेंड कर दूंगी, लेकिन बेटे आप, आप अपना काम जो है कंप्लीट कीजिए। Thank you, have a nice day.